नमस्कार दोस्तों, मैं आर्यन शर्मा और आप लोग देख रहे हैं Aryan online classes. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा दसवीं के social science मतलब सामाजिक विज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव प्रश्न जो कि हर बार बोर्ड परीक्षा में पूछा जाता है। तो भाई आज जो हम आपको बताने वाले हैं पांच प्रश्न बताने वाले, कितने प्रश्न बताने वाले हैं? पांच प्रश्न। और पांच प्रश्न में से एक या दो प्रश्न, ऐसा नहीं कह रहा कि पांचों प्रश्न पूछा जाएगा, लेकिन संभावना हो सकता है एक या दो प्रश्न हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाइएगा कि आप लोग के बोर्ड परीक्षा में पूछा जाएगा। तो भाई जितना टाइम लगे आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए, उसके बाद आप बोर्ड परीक्षा में गर्दा छुड़ा दीजिएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। आइए, सबसे पहला प्रश्न हमने लिखा, संसाधन क्या है। अब इसको हम अपने भाषा में यदि बोले, संसाधन जो हमारे आवश्यकताओं को पूर्ति करे उसे ही संसाधन कहते हैं। इस पे यदि मैं कहानी की बात करूं तो बहुत बड़ी कहानी हो जाएगी, लेकिन नहीं, अभी नहीं, ठीक है। आपको पता है, सिंपल सी बात बता रहा हूँ, जो हमारे दादाजी थे उस समय बैलगाड़ी चला करते थे, ठीक है। अब हमारे पास rail, bus, train, car, motorcycle, scooty वगैरह सब है, लेकिन दादाजी के ज़माने में क्या चलते थे? बैलगाड़ी। उससे पहले के ज़माने में जाओ तो भाई पैदल ही यात्रा करते थे, 20 किलोमीटर 40 किलोमीटर डेली यात्रा करते थे। लेकिन अभी एक किलोमीटर के लिए हमें ऑटो रिक्शा जो हुई है पकड़ना पड़ता है, ठीक है। तो संसाधन धीरे धीरे डेवलप हुआ, बढ़ते गया, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, संसाधन क्या है, तो लिखेंगे समस्त जैविक, समस्त जैविक पदार्थ, जैव एवं अजैव पदार्थ जो मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति में सहायक होते हैं उसे संसाधन कहते हैं। जैसे मिट्टी हो गया, खनिज हो गया, वन हो गया एवं वन्य जीव हो गया, ठीक है। ये चीज संसाधन आप लोग को समझ में आ गया। आइए दूसरा, संभावी एवं संचित को संसाधन में क्या अंतर है स्पष्ट करें। देखिए मैंने साफ साफ यहाँ पे लिखा, वैसा संसाधन जो किसी विशेष क्षेत्र में मौजूद हो, जो किसी विशेष क्षेत्र में मौजूद होते हैं, जिसे उपयोग में लेने की संभावना रहती है, उसे संभावी संसाधन कहते हैं। जबकि क्या संभावी समझ में आया, वैसा संसाधन जो किसी विशेष क्षेत्र में मौजूद होते हैं, जिसे उपयोग में लेने के लिए संभावना होती रहती है, ठीक है, उसे हम लोग क्या कहेंगे, संभावी संसाधन कहेंगे। नाम से ही पता चल जाएगा आपको, कहेगा संभावी मतलब आप कहिएगा संभावना होगा, मतलब उसको उपयोग में लेने की संभावना होगा, उसे ही हम लोग संभावी संसाधन कहते हैं। जबकि दूसरी बात बोला जाए तो वैसा संसाधन जिनका भंडारण संसाधन का ही अंश हो, जिसका भंडारण संसाधन का ही अंश हो, जिसे तकनीकी के आधार पर उपयोग में लाया जाता है, उसे संचित कोष संसाधन कहते हैं। जैसे जल हो गया, हम लोग जो जल पीते हैं, जो समुद्र होते हैं, टर्बाइट लगा होता है वहाँ पे, और उससे हम लोग क्या उपयोग करते हैं, विद्युत ऊर्जा उपयोग करते हैं, ठीक है। विद्युत ऊर्जा को वहाँ पे उपयोग किया जाता है। उपयोग तो हम लोग घर में करते हैं, लेकिन वहाँ से निकाला जाता है। जल से ही हम लोग विद्युत को निकालते हैं और हम लोग परिपथ के द्वारा अपने घरों में यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये बात आप लोग को समझ में आ गया होगा। आइए अगले प्रश्न की ओर आते हैं। अगला प्रश्न हमारे पास है तीसरा नंबर, और ये तो भाई साहब जहर है। क्या है? जहर है, ये तो और पूछा जाता है। देखो तीसरा नंबर है संसाधनों को, संसाधन के संक्षारण के उपाय बतावे। मतलब संक्षारण का मतलब ये हुआ कि उसको बचाने का तरीका बताना है, ठीक है। देखिए संसाधन, संसाधनों की सभ्यता एवं संस्कृति के विकास में अहम भूमिका होती है, अतः इनका संरक्षण आवश्यक है। इनके लिए निम्नलिखित बिंदुओं पर ध्यान देते देना चाहिए, ठीक है। पहला बात, संसाधनों को विवेकपूर्ण ढंग से उपयोग किया जाना चाहिए। भैया अभी पानी है और पानी आप लोग जो है मोटर से निकाल निकाल के चार बाल्टी पानी से नहाते हो, दस बाल्टी से नहाते हो, यहाँ तक कि जो है स्विमिंग पूल वगैरह बना बना के नहाते हैं। उसके बाद एक ही दिन में उस पानी को हटा दिया जाता है, निकाल दिया जाता है। बहुत ही पानी की बर्बादी होती है। तथा अधिक नल खुला रहता है तो खुले रहने दो भाई, क्या जा रहा है, पैसा तो नहीं लग रहा है ना, आ रहा पानी जाने दो। लेकिन आप ये नहीं समझते हैं, अब पानी का भी कीमत हो गया और पानी भी बिकने लगा है। बहुत सारा पानी ऐसे ऐसे जो बहुत ज़्यादा कीमत में बिकते हैं। तो आप ये मत सोचे कि पानी हमारे लिए उपयोगी नहीं, बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है और उसे जितना भी हो सके आप उसे बचाने की कोशिश करें, ठीक है। तो विवेकपूर्ण ढंग से उपयोग करना चाहिए और संसाधनों का दुरुपयोग पर रोक लगाना चाहिए, ठीक है। और सीमित भंडारण वाले संसाधनों को विकल्प ढूंढना चाहिए। जिसका मतलब हुआ जिसका जो है सीमित भंडार है, जैसे कोयला हो गया जिसका सीमित भंडार है, तेल वगैरह जहाँ से निकलता है वो भी उनका भी सीमित भंडार है, उनको हम लोग क्या करेंगे, उनका संसाधन का विकल्प ढूंढेंगे। किस प्रकार से विकल्प हो कोई उसको चलाने का, तो उस तरह का कोई संसाधन हम लोग को ढूंढना पड़ेगा तभी तो। अब मान लिया जाए कोयला ख़त्म हो जाएगा या एलपीजी गैस ख़त्म हो जाएगा, तो आगे तो कुछ ना कुछ तो उसके लिए टेक्नोलॉजी का उपयोग करना होगा ताकि हम लोग उससे विशेष प्रकार से उपयोग कर सके, ठीक है। आगे भी तो ये तीसरा प्रश्न जो है आप लोग समझ गए। भैया वीडियो अच्छा लगा, अच्छा लग रहा है ना, तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए एक दूसरे ग्रुप में, ठीक है, व्हाट्सएप ग्रुप में, ताकि उन्हें भी पता चले। साथ ही आपको बता दे कि मैथ का पूरा कोर्स, मैथ का पूरा कोर्स जीरो टू हीरो चल रहा है, ठीक है, जीरो टू हीरो चल रहा है, बिल्कुल आसान तरीका और आसान भाषा में। नहीं देखे हो तो जाइए चैनल को क्लिक करके देखिए, वहाँ पे सभी जितने भी चैप्टर है सभी को ख़त्म करते हुए हम आ रहे हैं बिल्कुल फास्ट तरीका में। और इसके बाद हम लोग साइंस को भी देखेंगे चैप्टर वाइज और social science को भी देखेंगे। तो फिलहाल आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट दे रहे हैं, इंपॉर्टेंट बीच बीच में देना ज़रूरी है, जिस प्रकार इंसान को टॉनिक लेना बीच बीच में ज़रूरी है, उसी प्रकार से। आइए अगला प्रश्न चौथे नंबर देखते हैं।
चलिए चौथे नंबर प्रश्न, क्या संसाधनों के निर्माण में तकनीकी का क्या भूमिका है? बिल्कुल समझेंगे। संसाधनों के निर्माण में तकनीकी, जिसको कहते हैं टेक्नोलॉजी, ठीक है, तकनीकी की भूमिका काफी महत्वपूर्ण है, किंतु पृथ्वी पे भूगर्भ में स्थित, भूगर्भ मतलब भूमि के अंदर, ठीक है, कोयला, पेट्रोलियम, खनिज बेकार पड़े हुए हैं, किंतु तकनीकी के ज्ञान के द्वारा हम इसे उपयोग में, उपयोग के लायक बनाए। इसी प्रकार की तकनीकी के ज्ञान के द्वारा जल के द्वारा विद्युत ऊर्जा और हवा से पवन ऊर्जा तथा सौर ऊर्जा का विकास किए। तो तकनीकी का क्या भूमिका है आपके लाइफ में, आपने समझा? क्या समझे? एक बार फिर से रिपीट कर दे भाई, टेंशन नहीं लेना। संसाधनों के निर्माण में तकनीकी की भूमिका काफी महत्व है, किंतु पृथ्वी के भूगर्भ में, पृथ्वी के अंदर में जो स्थित था, क्या था? कोयला था। और कोयला का निर्माण कैसे हुआ आप हमें कमेंट बॉक्स में करके बताना, ठीक है भाई। जो बच्चे को नहीं पता हो तो आप बोलना कि सर कोयला का निर्माण कैसे हुआ, पेट्रोलियम का निर्माण कैसे हुआ, खनिज का निर्माण कैसे हुआ, उस पर वीडियो बनाए तो हम जरूर बनाएंगे, ठीक है, टेंशन मत लेना। तो कोयला, पेट्रोलियम और खनिज बेकार पड़े हुए थे, लेकिन किंतु तकनीकी टेक्नोलॉजी के ज्ञान के द्वारा हमने हम प्रयोग के लायक बनाए उसे, ठीक है। और इस तकनीकी के ज्ञान के द्वारा हमने जल को विद्युत ऊर्जा में बदला, मतलब जल से हमने विद्युत ऊर्जा को निकाल लिया और हवा से हमने पवन ऊर्जा तथा सौर ऊर्जा का विकास किया। ये किस चीज से हुआ? तकनीकी से, मतलब टेक्नोलॉजी से हुआ, ठीक है। आइए और अंतिम प्रश्न देखते हैं भाई। अंतिम प्रश्न जो है हमारे पास है पाँचवें नंबर, और ये छठे नंबर मत देखें आप लोग, क्योंकि मैं ये छठे नंबर आज नहीं दिखाने वाला हूँ, ठीक। ओ सॉरी, एक सेकेंड, अरे भाई रुक जा। हम्म, चलिए पांचवें नंबर, सतत विकास का अवधारणा क्या है? भाई ये भी प्रश्न बहुत बार बोर्ड परीक्षा में पूछा जा चुका है, ठीक है। आप इसे vvi के रूप में लिख लो और नोट करते चलो, और जो क्वेश्चन में बताया पांचों वो रिवीजन के तौर पे याद ही कर लेना, इस तरह से मैं आपको पढ़ा भी रहा हूँ, ठीक है। सतत विकास का अवधारणा वह राजनीति है जिसके अंतर्गत प्राकृतिक संसाधनों एवं पर्यावरण को क्षति पहुंचाए बिना, बिना क्षति पहुंचाए वर्तमान अभावी दोनों पीढ़ियों का कल्याण को अधिकतम बनाया जा सकता है, अर्थात अर्थव्यवस्था का विकास सुचारू रूप से चलते रहे। नहीं समझे? अब देखिए अभी जो कुछ चल रहा है, जैसे पेट्रोलियम की बात करें, विद्युत ऊर्जा की बात करें, उसको इस प्रकार से निकाला जाए कि हमें पर्यावरण को बिना क्षति पहुंचाए निकालना चाहिए, ठीक है। अब कोयला हो गया, कोयला से क्या होता है, कोयला आदि जलाते हो या आग जलाते हो तो क्या हो रहा है, पर्यावरण दूषित हो रहा है। लेकिन जब आप एलपीजी गैस उपयोग करते हो, सिलेंडर उपयोग करते हो घर में बनाने के लिए, उससे जो है पर्यावरण का क्षति बहुत ही कम होता है। तो इससे क्या होगा, हमारा पर्यावरण स्वच्छ रहेगा तो हम लोग भी ठीक ठाक रहेंगे और वर्तमान और भावी दोनों पीढ़ियों का कल्याण अधिकतम बनाया जा सकता है, अर्थात अर्थव्यवस्था का विकास सुचारू रूप से चलाया जा सकता है। तो भाई आज जो हमने आपको पांच प्रश्न बनाया बताया है वो भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और ये 2000 आपके बोर्ड एग्जाम के 21 के जो बोर्ड एग्जाम होगा, 21 वाला जो है विद्यार्थी, 21 में जो आप लोग पढ़ रहे हैं वो 2022 में एग्जाम देंगे, ठीक है, तो उसके लिए टेंशन नहीं लेना है। जो 2022 में पढ़ेंगे वो 2023 में एग्जाम देंगे, ठीक है। इसी प्रकार से जो भी हो, लेकिन कोई भी परीक्षा हो, आपको मैं बता दूं वो हर बार बोर्ड परीक्षा में ये सारे प्रश्न पूछे जाते हैं जितना मैंने आपको बताया, ठीक है, ये सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो भाई वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। मिलते एक नए वीडियो को लेके, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय Bharat, take care, good night.